Hi everyone, history optional course हम डिस्कस कर रहे थे, जिसमें लेक्चर थर्टी फोर हम कवर कर चुके हैं। लेक्चर थर्टी फाइव आज हम डिस्कस करने वाले हैं आर्यंस एंड vedic period. तीन पार्ट हम इस टॉपिक पर हमारे आ चुके हैं और तीनों पार्ट वो आपने देखे होंगे। देखो, लास्ट लेक्चर जब हम डिस्कस कर रहे थे ना, तो हम यहाँ तक आ चुके थे। हमने जो कुछ इंपॉर्टेंट जो upanishads है ना उसके बारे में डिस्कस कर रहे थे। यहाँ पे यजुर्वेद में हम डिस्कस कर रहे थे कठोपनिषद के बारे में और यहाँ पे कथा डिस्कस कर रहे थे हम नचिकेत और यम की। लेकिन बीच में लेक्चर जो एंड हो जाता है। लेक्चर जो है आपका फोर्टी मिनट का है, लास्ट लेक्चर थर्टी फोर्थ नंबर का जो लेक्चर है वो फोर्टी मिनट का रहा हूँ। लेकिन लेक्चर एक्चुअली मैंने फिफ्टी वन मिनट का रिकॉर्ड किया था, लेकिन जो दस मिनट है ना वो कट गए। अभी ये क्यों हो रहा है? क्योंकि ओबीएस सॉफ्टवेयर में काफ़ी इशू आ रहे हैं। मैंने उनको सॉल्व करने की कोशिश की, आ, मतलब मैंने उसको रीडाउनलोड किया, मैंने अपडेट किया, लेकिन वो कुछ हो नहीं रहा है। तो देखते हैं आज क्या होता है, आज का लेक्चर कितना रिकॉर्ड करता है और कितना वो रिकॉर्ड हो रहा है। तो जो आखिरी के जो पाँच दस मिनट कट रहे हैं ना, तो उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर रहे हैं। जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर में भी किया था वेदांगा लिटरेचर, और आज भी हम ये जो upanishads है इसमें हमारा क्या छूट गया था, तो इसमें हमारा ये स्टोरी है ये रह गई थी, और हमारा जो कंक्लूजन है ना upanishads को ये रह गया था। तो कंक्लूजन हम देखेंगे आज, और फिर आज का जो लेक्चर होगा हमारा, आज का जो लेक्चर होगा हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम स्टार्ट करेंगे ऋग्वैदिक सोसाइटी के बारे में, Rigvedic period के बारे में। इसमें हम देखेंगे किस तरीके से जोग्राफिकल सेटिंग्स थी, पॉलिटिकल लाइफ क्या थी, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम क्या थी, मोनार्कियल सिस्टम क्या थी, और इकोनॉमिक लाइफ वगैरह को हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखते हैं आज जो है लेक्चर कितना रिकॉर्ड हो जाता है और कितना वो रिकॉर्डिंग एक्चुअली में हो जाती है, ठीक है। तो जो भी होगा वो मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए पहले लास्ट लेक्चर का जो बचा है उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सिलेबस आपको पता ही है, ठीक है। Expansion of Vedic, expansion of Aryans in India, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। फिलोसॉफिकल लिटरेचर हमने स्टार्ट किया था लास्ट लेक्चर में, उपनिषद हम कवर कर चुके हैं, उसका कंक्लूजन आज बाकी है। और जो स्टोरी है बिटवीन नचिकेत एंड यम, इसको भी हम डिस्कस कर लेंगे। और फिर हमारा स्टार्ट होगा जहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं वो पोर्शन। क्वेश्चन तो यहाँ से भी आते हैं, vedic period का जो रिलीजियस एंड फिलोसॉफिकल लिटरेचर है वहाँ से भी, लेकिन जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और जो थोड़ा ईजियर ईजिएस्ट पार्ट है इस पोर्शन का और इंटरेस्टिंग है वो है ये political life, social life, economic life, later Vedic period और Rigvedic period की, और किस तरह से चेंजेस होते हैं। तो ये दोनों तरीके से हम डिस्कस कर सकते हैं। एक तो ये तरीका होगा, पहले हम Rigvedic period जो है उसको डिटेल में पूरा कवर कर ले, जैसे पॉलिटिकल लाइफ क्या थी, सोशल लाइफ क्या थी, इकोनॉमिक लाइफ क्या थी, और बाद में फिर हम लेटर vedic period के बारे में डिस्कस करें। या फिर दूसरा तरीका ये है कि Rigvedic period की पॉलिटिकल लाइफ डिस्कस करेंगे और तुरंत ही फिर लैटर vedic period जो है इसकी पॉलिटिकल लाइफ डिस्कस करेंगे, सोशल लाइफ डिस्कस करेंगे Rigvedic period की और लैटर vedic period की भी डिस्कस कर लेंगे। तो ये दो तरीका है, लेकिन हम क्या करेंगे, हम Rigvedic period जो है ना इसको पहले पूरा कवर कर लेंगे और फिर लैटर vedic period में हम मूव करेंगे, ठीक है। तो इससे हमारा एक पीरियड जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा और समझने में काफ़ी आसानी होगी, ओके, कि किस तरीके से Rigvedic period में या फिर अर्ली जो vedic period था, Rigvedic period को अर्ली vedic period भी कहा जाता है, तो पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिक सेटअप क्या था और वैदिक एज का क्या सिग्निफिकेंस वगैरह था और इवोल्यूशन ऑफ मोनार्की, वर्णा सिस्टम, ये सब हम डिस्कस कर लेंगे। तो चलिए पहले देख लेते हैं लास्ट लेक्चर में जो बचा हुआ था हमारा, जो स्टोरी थी हम डिस्कस कर रहे थे यहाँ से, है ना, उपनिषद, कठोपनिषद या फिर कथा उपनिषद भी इसको कहा कहा जाता है। तो डायलॉग बिटवीन नचिकेत एंड यम यहाँ पे स्टोरी में है और यहाँ से आपको पता चलेगा कि एक्चुअली में मरने के बाद क्या होता है, डेथ क्या होती है। तो देखो, जैसे कि मैंने लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किया था कि नचिकेत जो था वो एक बालक था, एक छोटा सा बच्चा था। और अगर आपको पता है तो स्वामी विवेकानंद ने ऐसा कहा था कि अगर नचिकेत जैसे मुझे दस या बारह बालक भी मिल जाए ना तो मैं पूरा देश जो है बदल सकता हूँ। तो स्वामी विवेकानंद जैसा व्यक्ति अगर ऐसा कह रहा है तो कुछ ना कुछ तो बात होगी नचिकेत में। तो चलिए देखते हैं। तो नचिकेत जो एक बालक था, इसके जो पिताजी थे वो एक ऋषि थे जिनका नाम था वज्रश्रावस। वज्रश्रावस नाम के एक ऋषि थे और इनका ये बेटा था। अभी होता क्या है कि जो वज्रश्रावस है ना वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित था वैदिक सैक्रिफाइसेस से। और वैदिक सैक्रिफाइसेस में आपको पता है कि जो मुक्ति है, जो साल्वेशन है, इसका मार्ग बताया गया है कि सैक्रिफाइसेस आपको परफॉर्म करने, रिचुअल्स आपको परफॉर्म करने हैं। तो ये भी चाहता है जो इसका जो पिताजी था, जो ऋषि था, जो सेज था वज्रश्रावस, कि उसे भी मुक्ति मिलनी चाहिए। तो वो क्या करता है, इसके लिए अलग अलग सैक्रिफाइस परफॉर्म करता है। इसमें से एक सैक्रिफाइस जो है वो परफॉर्म करता है, इसका नाम था विश्वजीत यज्ञ या फिर यज्ञ, विश्वजीत यज्ञ या फिर यज्ञ आप बोल सकते हो। ये सैक्रिफाइस है। अब इसमें क्या होता है, इस यज्ञ में जो होस्ट होता है, जो सैक्रिफाइस परफॉर्म कर रहा होता है, इसको सैक्रिफाइस परफॉर्म करने के बाद, सैक्रिफाइस करने के बाद, जो रिचुअल्स है वो करने के बाद, आप आपके पास जो भी संपत्ति होगी, धन होगा, वो पूरा का पूरा जो है मतलब देना पड़ता है जो ब्राह्मण था, जो ऋषि था, उसको, जो सैक्रिफाइस परफॉर्म करने के लिए आता है। ओके, समझ में आ रहा है? प्रीस्ट जो होता है ना, प्रीस्ट, उसको पूरी संपत्ति देनी पड़ती है। अभी नचिकेत जो है काफ़ी ध्यान से देखता है ये सब चीज़ें जो हो रही थी, जो सैक्रिफाइस वगैरह चल रहे थे, और काफ़ी होशियार था नचिकेत। तो जब सैक्रिफाइस हो जाता है तो क्या होता है कि मतलब सैक्रिफाइस किस तरीके किस लिए हो हो रहा था, ये सबसे पहले आप समझ लो। ये हो रहा था ताकि जो जो ऋषि है वज्रश्रावस, इसको मुक्ति मिल जाए। ओके, और उपनिषद जो है इसके खिलाफ है, आपको पता है उपनिषद का कहना क्या है कि सैक्रिफाइसेस करने से कुछ नहीं होगा, आपको ज्ञान जो है वो प्राप्त करना चाहिए, ज्ञान मार्ग पे आपको चलना चाहिए। तो ठीक है, ये कर रहा था सैक्रिफाइस परफॉर्म। तो आ, क्या होता है कि नचिकेत जो था काफ़ी इंटेलिजेंट था और अपने पिताजी को वो देख रहा था, सुन रहा था, और जब सैक्रिफाइस परफॉर्म हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, तो इसके जो पिताजी थे, जो वज्रश्रावस नाम का जो ऋषि था, वो उस ब्राह्मण को गाय जो है भेंट देता था, काउस जो है वो दे देता है, क्योंकि यही रूल था ना कि आपको सैक्रिफाइस परफॉर्म होने के बाद आपकी जो संपत्ति है वो देनी पड़ेगी। तो अभी जैसे कि मैंने बोला बोला सॉरी बोला आपको कि ये जो ऋषि था ये अपनी गाय दे देता है, लेकिन ये जो गाय देता है ना, इसमें जो गाय थी वो ऐसी थी कि मतलब थोड़ी अभी बूढ़ी हो चुकी थी, और ये नचिकेत देख लेता है कि ये हमारे जो पिताजी हैं, जो ऋषि है, वो गाय तो दे रहे हैं लेकिन पूरे मन से नहीं दे रहे, पूरे भाव से नहीं दे रहे। और ये जो नचिकेत था, जैसे कि मैं बोल चुका हूँ, काफ़ी इंटेलिजेंट था, काफ़ी ज़िद्दी था और काफ़ी समझदार भी था। तो ये पिताजी से प्रश्न, प्रश्न पूछता है कि मतलब ऐसे पूछता है ताकि उसको जवाब मिल सके कि पिताजी अगर आप सारी गायें जो है वो दान में दे दोगे तो फिर मेरे लिए क्या बचेगा। लेकिन जो इसके जो पिताजी थे वज्रश्रवस ऋषि, ये कोई रिप्लाई देते हैं नहीं इसके ऊपर। तो नचिकेत फिर से पूछता है, फिर से वही, वो देखते ही नहीं इसकी तरफ, नचिकेत की तरफ जो पिताजी थे। फिर से ये पूछता रहता है, पूछता रहता है, बार बार पूछता रहता है। तो इसके पिताजी को गुस्सा आ जाता है, जाहिर सी बात है गुस्सा तो आएगा बार बार अगर कोई पूछेगा तो। और गुस्सा आते ही ये जो पिताजी थे ये नचिकेत से कहते हैं कि मैं तुम्हें मृत्युदंड दूंगा, मैं तुम्हें क्या दूंगा, मृत्युदंड, तुम्हें कोई संपत्ति वगैरह तो नहीं मिलेगी लेकिन मृत्युदंड मिलेगी। तो ये सुन के नचिकेत जो है थोड़ा नाराज़ हो जाता है और वो फिर यमलोक चला जाता है क्योंकि मृत्युदंड मिल चुका है। तो ये, वो ये क्या करता है, यमलोक चला जाता है। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ में आ चुका है कि नचिकेत जो था एक बालक था, इसके पिताजी का नाम था वज्रश्रावस। सैक्रिफाइसेस परफॉर्म करता था कि मुक्ति मिल जाए, और इस सैक्रिफाइसेस परफॉर्म करने के बाद जो ब्राह्मण होता है उनको गाय देनी पड़ती है और ये देता है। तो फिर नचिकेत सवाल पूछता है और सवाल का जवाब जो है वो मिलता नहीं है, लेकिन मृत्युदंड इसे मिल जाता है। तो ये चला जाता है यमलोक में। लेकिन यमलोक में जाने के बाद क्या देखता है कि वहाँ पे जो द्वारपाल है ना, ये इसको अंदर जाने ही नहीं देते नचिकेत को। ये कहते हैं द्वारपाल यमलोक के कि यम जो है ना गॉड ऑफ डेथ वो है नहीं, तो आप यहाँ पे आ नहीं सकते, और वैसे भी आपका जो नंबर अभी तक आया नहीं है, अ, क्योंकि इसका जो नंबर था, नंबर मतलब कि जैसे आपको पता है कि अ, सब लिखा पढ़ी होती है यम, भगवान यम के पास, तो गॉड ऑफ डेथ जिन्हें कहा जाता है कि किसका भी नंबर है किसका नहीं है, किसको लाना है किसको नहीं लाना है। तो इसका नंबर आया नहीं था, तो इसको फिर एंट्री मिलती नहीं है। तो ये क्या करता है, ये जब ये दो से तीन मतलब दो से तीन दिन तक जो वहीं पर पड़ा रहता है यमलोक के गेट, गेट के बाहर। फिर हम यम जो है गॉड ऑफ डेथ वो आ जाते हैं और वो नचिकेत से पूछते हैं कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम बालक हो कौन, कहाँ कहाँ से आए हो। लेकिन उससे पहले क्या करता है, देखते हैं कि तीन चार दिन से ये बालक पड़ा है, खाना नहीं पिया नहीं कुछ नहीं। तो पहले सबसे पहले द्वारपाल से जो है खाना पीना मंगवा लेते हैं और फिर इसको सवाल पूछते हैं कि तुम यहाँ पे क्यों आए हो, कैसे आए हो। तो सारी स्टोरी जो नचिकेत बताता है। तो जो नचिकेत जो है ना, उससे गॉड ऑफ डेथ यमराज जो है वो बोलते हैं कि ठीक है अब तुम वापस जाओ, मैं तुम्हें आ, तीन वरदान देता हूँ। क्योंकि वो काफ़ी प्रभावित हुए थे कि तीन दिन से इतना छोटा सा बालक जो है वो यहाँ पे गेट पे पड़ा है बिना खाए पिए, तो काफ़ी प्रभावित हो जाते हैं यमराज और इसको इसको बोलते हैं कि तीन वरदान मैं आपको तुमको दे रहा हूँ।
ठीक है, कितने वरदान? तीन। तो मांगो तीन वरदान आप, तुम्हें कौन से चाहिए? तो नचिकेत जो है ना, जैसे कि मैंने बोला काफ़ी होशियार था, तो ये पहला वरदान जो है ये माँगता है कि हे यमराज, मुझे जो पहला वरदान है ये चाहिए कि मेरे जो पिताजी वो मुझ पर काफ़ी गुस्सा है, तो वो जो गुस्सा है उनका शांत हो जाए और वो मुझे मेरा अपना बेटा मान ले जब मैं वापस जाऊँ। तो ठीक है, यमराज जो है वरदान दे देते, ठीक है, आपका पहला जो वरदान है वो सफल हुआ। दूसरा वरदान ये माँगता है कि मुझे प्रॉपर बताइए रिचुअल्स, मतलब सैक्रिफाइस किस तरह से परफॉर्म करने चाहिए, इसका क्या मतलब होता है, ये सब पूछ लेता है कि सेकंड जो बून है, सेकंड जो वरदान है, इसमें सैक्रिफाइस परफॉर्म करने का तरीका जो है नचिकेत जो है यम से पूछ लेता है। तो ये भी वरदान जो है नचिकेत का पूरा हो जाता है। लेकिन जो थर्ड बून था ना, ये काफ़ी मुश्किल था यमराज के लिए, और यही आपका जो ये जो डायलॉग है बिटवीन नचिकेत एंड यम कठा उपनिषद में काफ़ी मेन है। थर्ड वरदान ये था कि ये जो बेटा है नचिकेत, ये बोलता है कि मुझे जानना है कि मृत्यु के बाद क्या होता है, what is there after death, मरने के बाद क्या है, क्या वहाँ पे मरने के बाद सच में लाइफ होती है? ये जो लोग सारा तामझाम करते रहते हैं, जैसे मेरे पिताजी कर रहे हैं सैक्रिफाइसेस की ताकि मुक्ति मिल जाए, ये साइकिल ऑफ रिबर्थ बर्थ क्या होता है, क्या सच में पुनर्जन्म होता है, ये सारे सवाल जो उसके मन में थे, इन सबको यम से वो पूछता है। अभी यम जो है ना वो बोलते हैं कि बेटा ये अभी तुम छोटे हो बच्चे हो, ये सब तुम तुम्हारे समझ में नहीं आएगा और मैं तुम्हें समझा नहीं सकता, तो तुम वापस चले जाओ, कोई तीसरा और वरदान मांग लो। लेकिन ये सुनने के तैयार नहीं था, ये काफ़ी जिद्दी था जो नचिकेत था ना, ये सुनने के सुनने के लिए तैयार था नहीं। तो यम जो है बार बार बोलते हैं लेकिन ये सुनता है नहीं। तो अंत में यम बोलते हैं कि देखो भाई, अभी तक भगवान जो है ना ये भी समझ नहीं पाए कि मरने के बाद क्या है, मोक्ष कैसे मिलता है, तो मैं तुम्हें क्या समझाऊँ, मैं तो एक बस गॉड ऑफ डेथ हूँ। लेकिन सुनने के लिए तैयार था नहीं नचिकेत, तो काफ़ी जिद्दी था, काफ़ी समझदार था। तो अंत में जो है यम वो मान जाते हैं और इसे बताते हैं कि मृत्यु के बाद क्या होता है। इसको क्या बताते हैं कि मृत्यु के बाद होता क्या है। तो यही पे आपको स्टोरी पता चल रही है कि डायलॉग बिटवीन नचिकेत एंड यम, कि डेथ जो है क्या होती है, मृत्यु के बाद होता क्या है। तो यम जो है ना ये इसको बता बताने की कोशिश करता है कि इसको नचिकेत को, कि अगर अगर तुम्हें मुक्ति चाहिए और अगर तुम जानना चाहते हो कि क्या होती है मृत्यु या फिर आत्मा क्या होती है, परमात्मा क्या होती है, इन सारे सवालों के जवाब यम जो है नचिकेत को दे देता है। सबसे पहले नचिकेत से विजडम के बारे में बातें होती है, मतलब विजडम क्या है, समझदारी किसे कहते हैं। तो इसमें नचिकेत से यम बोलते हैं कि जो देखो जो सेल्फ है ना, जो आत्मा है, ये इटरनल है, ये इमोरल है, ये कभी मर नहीं सकती। और ये ना तो इसका ना तो जन्म होता है ना इस, ये मरने वाली है, जो आत्मा है ना इसका ना जन्म होता है ना ये मर सकती है। लेकिन इसका ट्रांसमाइग्रेशन जो होता है, मतलब सोल जो एक शरीर छोड़ के दूसरे शरीर में प्रवेश करता है, और इसीलिए जो रिबर्थ जो है ना वो होता रहता है, मतलब cycle of birth and death ये चलती रहती है, क्योंकि आत्मा जो है वो अमर है। और मैंने आपसे लास्ट लेक्चर में भी कहा था कि उपनिषद में आत्मा के बारे में डिस्कशन किया गया है, सोल के बारे में डिस्कशन किया गया है, और वहाँ पे बताया गया है कि जो सोल है वो इमॉर्टल है, वो इमॉर्टल है। और बॉडी भी अगर डिस्ट्रॉय हो गई, नचिकेत से कहता है यम कि अगर बॉडी डिस्ट्रॉय हो गई, जैसे कि हम मर जाते तो बॉडी डिस्ट्रॉय हो जाती है, लेकिन आत्मा डिस्ट्रॉय नहीं होता, ये अमर रहता है। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले समझना है कि आत्मा क्या है। अगर आपको इस बारे में समझ में आ गया, नचिकेत से यम बोल रहा है कि अगर आप तुमने ये समझ लिया कि आत्मा क्या है, सेल्फ क्या है, तो तुम परमात्मा से मिल जाओगे, परमात्मा तुम्हारा विलन हो जाएगा और फिर तुम्हें मुक्ति मिल जाएगी, और यही असली ज्ञान है। और हाँ, जो उसका दूसरा सवाल था कि मरने के बाद क्या होता है, तो नचिकेत से यम कह, कहते हैं कि मरने के बाद जो है वो तीन तरीके की दुनिया होती है जहाँ पे हम जा सकते हैं। एक, अगर आपने अच्छा काम किया, अच्छे मतलब अच्छा काम किया है, पुण्य का काम किया है, आपने सारा ज्ञान मार्ग वगैरह प्राप्त कर लिया, लेकिन आपको आत्मा और परमात्मा का डिफरेंस क्या है समझ में नहीं है, तो आप जाओगे हेवन में, मतलब जहाँ पे हेवन में नहीं, आप जाओगे परलोक में, जहाँ पे आपके जो पूर्वज है वो रहते हैं। मतलब तीन तरीके के वर्ड है, एक तो वो वर्ड है जहाँ पे आप पूर्वज रहते हैं, दूसरा वो है जहाँ पे भगवान रहते हैं, मुक्ति मिलने के बाद आप भगवान के घर जाओगे, और तीसरा जो होता है ना वो होता है ह्यूमन वर्ल्ड, मतलब जहाँ पे इंसान रहते हैं, मतलब आपका पुनर्जन्म होगा। तो अगर आपने कोई नहीं किया, मतलब ऐसे ही आप ज़िंदगी जी रहे हो, तो आपका पुनर्जन्म होने वाला है। अगर आप अच्छा काम करोगे, अगर आप सैक्रिफाइस परफॉर्म करोगे ठीक ठीक ढंग से, अगर आप अच्छा कार्य करोगे, आपके गुड डीड्स होंगे, तो फिर आप जाओगे आपके जो पूर्वज होते हैं उनके दुनिया में। और अगर आपने ये जान लिया कि आत्मा और परमात्मा में क्या डिफरेंस है और दोनों एक ही है, और आपने जो ट्रुथ है, जो ट्रू नॉलेज है, उसको अगर गेन कर लिया, तो फिर आप जाओगे गॉड के दुनिया में, भगवान की दुनिया में, और फिर आपका पुनर्जन्म नहीं होगा, मतलब आपको मुक्ति मिल गई। तो इस तरीके से जो है नचिकेत को यमराज जो है वो डेथ क्या होती है, आत्मा क्या होता है, परमात्मा परमात्मा वगैरह क्या होता है, इसके बारे में बताता है। तो यही जो स्टोरी थी ना, ये थी कठोपनिषद में नचिकेत और यम के बीच में जो डायलॉग हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अथर्ववेद में मुंडक का उपनिषद आता है, और जिसमें सत्यमेव जयते जो इमलम में आपके लिया गया है सिम जो है ना वो आपको पता ही है, इसके ऊपर सवाल भी आ चुका है पहले में। और मांडुक्य उपनिषद में बताया गया कि हु I am, आप कौन हो, तो यही कि आप जो है वो एक भगवान का ही जो अंश है वो हो, और यही सारी बातें वहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो वो आपको जो कथा है वो समझ में आ चुकी है। और अभी देख लेते हैं कंक्लूजन। उपनिषद हमने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में, तो कंक्लूजन क्या है उपनिषद के लिए। तो जैसे कि आपको पता है कि उपनिषद जो है ना वो वैदिक कॉर्पस का ही एक पार्ट है, जो वैदिक लिटरेचर है उसका ही एक।
उसका एक पार्ट है, है ना। तो अगर इसका ही पार्ट है तो फिर उपनिषद किस तरीके से रिचुअल्स जो है वो सैक्रिफाइसेस इसको पूरी तरीके से जो है वो एक तरीके से डिनाई करेंगे। तो उपनिषद जो है डिनाई नहीं करते रिचुअल्स को, लेकिन वो बोलते हैं कि रिचुअल्स से बेहतर ये है कि आप ज्ञान मार्ग के ऊपर चलो, ठीक है। और ये ह्यूमन और गॉड के बीच में जो लिंक है ना वो रिचुअल्स नहीं है, ऐसा उपनिषद का कहना है। लेकिन ऋग्वेद कहते हैं, वेदों कह, वेद कहते हैं, जो प्रीस्ट है वो कहते हैं कि आप सैक्रिफाइस परफॉर्म करो, यज्ञ करो, यही आपको भगवान से मिलाएगा। लेकिन उपनिषद ऐसा नहीं कहते, वो कहते हैं कि नॉलेज आपको गेन करना चाहिए। तो एक तरीके से रिडिस्क्राइब किया गया है उपनिषद ने सैक्रिफाइसेस को, जैसे कि अश्वमेध सैक्रिफाइस है ना, इसको डिनाई नहीं कर रहे लेकिन रिडिस्क्राइब किया किस तरीके से। तो यहाँ पे कंपेयर किया है एक जो हॉर्स है उसको आ, मतलब कॉस्मोस से, दुनिया से, कि जिसका इसका जो हेड है वो डॉन की तरह है, सुबह की तरह है, इसकी जो आंखें है वो सूर्य की तरह है, और इस तरीके से बात है इसमें, मतलब रिडिस्क्राइब किया है एक तरीके से सैक्रिफाइसेस को, लेकिन डिनाई नहीं किया है, ठीक है। तो यही आप कंक्लूजन में बोल सकते हो कि उपनिषद जो है वो डिनाई नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट जो हमारा है प्रोबेबल क्वेश्चन क्या आ सकते हैं इस टॉपिक के ऊपर, उपनिषद के ऊपर। तो उपनिषद जैसे कि हमने डिस्कस किया क्या इनका रोल था, तो यहाँ पे क्वेश्चन ये आ सकता है कि आप बताइए किस तरीके से फाउंडेशन जो है सेट कर रहा है Upanishad for the emergence of other philosophical schools in Indian subcontinent, जैसे कि ब्राह्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म, आजीविका सेक्ट वगैरह वगैरह। या फिर रोल ऑफ उपनिषद के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है न्यू आइडियाज़ के डेवलपमेंट में, जैसे कि लॉजिकल रीजनिंग वगैरह स्टार्ट हुआ था, यहाँ पे आप बोल सकते हो। और या फिर बुद्धिज्म, ये क्वेश्चन आ चुका है, ऐसा ही सेम सिमिलर क्वेश्चन आ चुका है, तो आप try to attempt this question, okay. तो ये हमने डिस्कस किया। तो आज का जो लेक्चर होगा हमारा, ये हम स्टार्ट करते हैं Rigvedic period के बारे में, आज जो हम डिस्कस करने वाले थे Rigvedic period, ठीक है। सो Rigvedic period जो है ना वो स्टार्ट होता है पंद्रह सौ बीसी में रफली। इसके ऊपर काफ़ी कंट्रोल है, कुछ लोग बोलते हैं कि अराउंड थ्री थाउजेंड बीसी के आसपास स्टार्ट हुआ, कुछ फाइव थाउजेंड बीसी के आसपास बोलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जो हिस्टोरियंस है या फिर जो आर्कियोलॉजी है उसके अकॉर्डिंग वो पंद्रह सौ बीसी के आसपास या ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ तीन सौ साल इधर उधर, मतलब इधर अठारह सौ अठारह सौ के आसपास स्टार्ट होता हुआ आपको देखने को मिलेगा ज़्यादातर टेक्स्ट में। लेकिन ज़्यादातर जो पंद्रह सौ बीसी जो है वाइडली एक्सेप्टेड डेट है। तो जो हिस्टोरियंस है ना, उस, उन्होंने क्या किया, ऋग्वैदिक जो कॉर्पस है या फिर वैदिक जो कॉर्पस है ना, ऋग्वेद बोल रहा हूँ, वैदिक कॉर्पस जो है, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक होता है अर्ली और दूसरा होता है लेटर वैदिक टेक्स्ट। तो जो अर्ली वैदिक लिटरेचर है ना, इसको, इसको फैमिली बुक्स जो है ना, इसको बोला जाता है। टू टू सेवन जो बुक्स है वो है ऋग्वेद संहिता के, वो है अर्ली वैदिक लिटरेचर। और इस दौरान जो कल्चर था उसको बोला जाता है Rigvedic period या फिर Rigvedic culture. और लेटर लेटर वैदिक जो लिटरेचर है ना, उसमें आता है one eight nine ten Brahmanas, Aranyakas, Upanishad वगैरह। तो ये जो है लेटर vedic period है, और इस दौरान जो कल्चर डेवलप हुआ था उसको बोलेंगे लेटर वैदिक कल्चर, ओके। तो यहाँ पे कल्चरल स्टेजेस जो आपको रिफ्लेक्ट होते हुए देखने को मिलेंगे दो तरीके के early and later Vedic text में, और उसको फिर हम बोलते हैं early and later Vedic period. तो हमें यही देखना है कि अर्ली vedic period में क्या चेंजेस, मतलब क्या सोसाइटी थी, क्या पॉलिटिकल लाइफ थी, इकोनॉमी थी, और फिर लेटर vedic period में जब ट्रांजिशन होता है तो क्या एक तरीके से सीन जो है चेंज होता है।
तो जैसे कि मैंने बोला कि पंद्रह सौ बीसी से लेकर एक हज़ार बीसी के आसपास जो है आपका Rigvedic period जो है चलता है, क्योंकि इसी दौरान जो है वो फैमिली बुक्स जो है वो बने थे टू टू सेवन। और फैमिली बुक्स क्यों बोला जाता है ये हम लास्ट लेक्चर में या फिर फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। अभी ये जो पीरियड था वो इनिशियल फेज था आर्यंस का, जब वो आर्यंस आए फिर सेटल हुए, एक्सपांशन उनका हुआ नॉर्थ इंडिया में। तो अभी हम देखेंगे पॉलिटिकल लाइफ क्या थी, economic life, religious life, social life next lecture में हम कवर करेंगे, और पॉलिटिकल लाइफ को आज देखेंगे, पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव लाइफ के बारे में। ओके, सो सबसे पहले देख लेते ज्योग्राफी क्या थी, क्योंकि जिस एरिया में आप रहते हो ना उस एरिया के बारे में आपको पता होना ज़रूरी होता है, और इसीलिए आर्यन जो थे उनको भी उनके एरिया के बारे में पता था, और ज्योग्राफी जो थी वो आपको इंडिकेटेड या फिर देखने को मिलेंगी उनके जो वैदिक टेक्स्ट है वहाँ पे। तो उनके वैदिक टेक्स्ट जो है ना वहाँ पे उन्होंने काफ़ी बढ़िया से क्लियरली और इलेबोरेटरी जो है मेंशन किया है रिवर्स के बारे में, माउंटेन्स के बारे में, प्लेन्स के बारे में। तो जहाँ पे वो रह रहे थे वहाँ के एरियाज़ के बारे में वो बताएंगे, तो यहाँ से हमें उनके हैबिटेट के बारे में पता चलेगा। तो आप देख सकते हो जब वो आए थे पंद्रह सौ बीसी के आसपास तो वो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में थे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के, फिर धीरे धीरे अंदर आए और जो पंद्रह सौ से हज़ार बीसी का बीच का जो कार्यकाल था ना वो यहाँ पे रहते थे। यहाँ पे आपको भारत, कुरु, पुरु ट्राइब देखने को मिलेंगी। यहाँ पे हस्तिनापुर जो है वो भी डेवलप हो जाता है, कैपिटल जो थी कुरुस की, ठीक है। तो ये यहाँ से आप समझ सकते हो कि ज्योग्राफी किस तरीके से थी, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ज्योग्राफिकल सेटअप, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से अर्ली vedic period में जो लोग थे, जो आर्यंस थे, वो रहते थे। हमारे लिए जो मेन है ना वो है पॉलिटिकल लाइफ, इकोनॉमिक लाइफ और सोशल लाइफ, जिसमें से पॉलिटिकल लाइफ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पॉलिटिकल लाइफ क्या थी इस दौरान, देखो अभी ज़्यादातर जो मतलब मैंने जो lectures कुछ देखे थे, मतलब जो जीएस के लिए भी थे या फिर ऑप्शनल के लिए भी, तो ये क्या करते हैं जो पढ़ाते हैं history optional के लिए या फिर हिस्ट्री के लिए, ये पॉलिटिकल लाइफ जो है ना जब पढ़ाते हैं अर्ली vedic period की, तो यहाँ पे भी ये बोल देते हैं कि यहाँ पे किंगशिप थी, राजा राज, राजा वगैरह थे, मोनार्की थी, लेकिन नहीं। आ, देखो मैंने at least seven to eight books पढ़े ancient history के लिए, और किसी भी बुक्स में जो है वो अर्ली vedic period में मोनार्कियल सिस्टम डेवलप होती हुई बताई नहीं गई है, और ये हो भी नहीं सकता क्योंकि अर्ली लाइफ थी, अर्ली पीरियड था, तो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर डेवलप हुआ ही नहीं था। वो वो जो जो सेटअप था ना वो हुआ ही नहीं था। क्यों नहीं हुआ था? क्योंकि बैकग्राउंड बना नहीं था। अभी देखेंगे हम, समझेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि गलत नहीं पढ़ना है, ठीक है। गलत अगर पढ़ लिया तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। मैंने देखे बहुत सारे यूट्यूबर्स या फिर जो ऑफलाइन पढ़ाते हैं वो काफ़ी गलत बताते हैं। देखो अभी हम मैं बताऊंगा आपको, जो अर्ली जो आर्यंस थे ना, जो इनिशियल फेज में आए थे, वो पास्चुरल थे। अभी अगर वो पास्चुरल थे, वो एक जगह पर रहते ही नहीं थे, तो फिर पॉलिटिकल सिस्टम मतलब मोनार्कियल सिस्टम किस तरह से डेवलप होगी, हो ही नहीं सकती ना। तो उनके पास कोई एक पॉलिटिकल स्ट्रक्चर डेवलप नहीं हुआ था क्योंकि वो पास्चुरल थे। तो ये तो आम बातें समझ में आनी चाहिए, लेकिन नहीं समझ में नहीं आती लोगों को। वो बोल देते सिर्फ मोनार्कियल सिस्टम थी, ठीक है। तो सोसाइटी पास्चुरल थी, लोग पास्चुरल थे, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर डेवलप नहीं होता किसी भी सेंस में नहीं, ना एंशिएंट सेंस में ना मॉडर्न सेंस में स्टेट डेवलप हुआ ही नहीं था। स्टेट नाम का कंसेप्ट जो था वो आया ही नहीं था। और अर्ली वैदिक जो पॉलिटी थी ना वो एक तरीके से इगेलिटेरियन थी, मतलब कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इक्वालिटी थी। और जब अगर कोई राजेशाही वगैरह होती है ना तो फिर इक्वालिटी होती ही नहीं है। वो क्यों नहीं होती हम आगे देखेंगे धीरे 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 धीरे। ओके, तो इगैलिटेरियन आउटलुक था। जो रिसोर्सेज थे ना वो कॉमनली या फिर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होते थे। जो सभा एंड समिति जो थी इनका भी क्या फंक्शन है, क्या रोल है, ये भी हम आगे देखेंगे। और फिर लैंड ऑफ सेवन रिवर जो है ना, जहाँ पे उन्हीं से आए थे, वहाँ पे ट्राइबल प्रिंसिपलिटीज आपको देखने को मिलेंगी, ना कोई राजा या राजेशाही या फिर किंगडम देखने को मिलेगा, लेकिन ट्राइबल प्रिंसिपलिटीज थी। ओके, और यहाँ पे कोई डिस्टिंक्ट सोशल या पॉलिटिकल जो हिरार्की ना वो भी डेवलप नहीं हुई थी। हाँ, कांस्टेंट कन्फ्लिक्ट चलते थे और वॉर चलते थे उनके काउस के लिए, लेकिन टेरिटरी टेरिटरी के लिए वो नहीं चलते थे। और अगर टेरिटरी सॉरी अगर वो एरियाज या फिर टेरिटरी के लिए जो अगर वॉर होते तो फिर हम बोल सकते हैं कि एक तरीके से किंगडम या फिर मोनार्की सिस्टम डेवलप हुई है। लेकिन जो युद्ध हुए हैं वो काउस के लिए हुए हैं, वो वेल्थ के लिए हुए हैं, और इसकी वजह से जो ट्राइबल प्रिंसिपलिटीज थी ना इनमें आपको डिवीजन देखने को मिलेगा, लेकिन कोई पॉलिटिकल सिस्टम जो है, पॉलिटिकल सेटअप जो इस्टेब्लिश नहीं हुआ था। बस उनके एक ट्राइबल ही जो है ना नेचर था, एक तरीके से चीफ डम आप बोल सकते हो, वो चीफ डम थे, रिपब्लिकन रिपब्लिकन ही थे एक तरीके से, रिपब्लिकन भी नहीं थे लेकिन ट्राइबल ही कैरेक्टर था ना, आप रिपब्लिकन बोल सकते हो ना मोनार्कियल बोल सकते हो, एक तरीके से ट्राइबल कैरेक्टर था उनका, और कोई पॉलिटिकल सेटअप जो डेवलप नहीं हुआ था। तो सबसे पहले देखते हैं मोनार्कियल सिस्टम डेवलप हुई थी या नहीं थी, ट्राइबल या फिर मतलब ट्राइबल चीफशिप थी या फिर मोनार्कियल थी। तो आपको ऋग्वेद जो है ना यहाँ पे काफ़ी वर्ड्स जो है देखने को मिलेंगे, जैसे रा, रजन वर्ड, राजन तो मतलब राजा, ठीक है, राजा वर्ड आपको देखने को मिलेगा। फिर चिफ्टन वर्ड आपको देखने को मिला, नोबल वर्ड आपको देखने को मिलेगा, मतलब सॉरी क्या बोल रहा हूँ, हाँ राजन जो वर्ड है ना इसका मतलब जो था ना वो था चिफ्टन या फिर नोबल, ना कि किंग। हम्म, राजन जो वर्ड था इसका मतलब था चिफ्टन या फिर नोबल, ना कि किंग। और फुल फ्लेज मोनार्कियल स्टेट जो डेवलप नहीं हुआ था, क्योंकि राज्य जो वर्ड है ना राज्य, ये एक बार भी मेंशन नहीं हुआ है, एक बार भी नहीं आया ऋग्वेद में। जन आया है, राजन आया है, लेकिन राज्य नहीं आया। राज्य नहीं आया मतलब कि किंगडम था ही नहीं, राज्य थी नहीं। जन वर्ड है, जन मतलब ट्राइब, जन मतलब ट्राइब ट्वेंटी सेवन टाइम्स ऋग्वेद में देखने को मिलेगा, लेकिन राज्य जो वर्ड है ना एक बार भी नहीं आया, तो फुल फ्लेज मोनार्की सिस्टम नहीं थी। और इसलिए बोल रहा हूँ कि फुल फ्लेज मोनार्की सिस्टम नहीं डेवलप हुई थी। तो आप यहाँ से बोल सकते हो कि जो है ना ये जो जो राजा था, जो रा, राजन था, जो नोबल था या फिर जो चीफटेन था, जो उनके ग्रुप को लीड करता था, ये एक तरीके से उनके लोगों को प्रोटेक्ट करने का काम करता था, ताकि जो वार है इसको इसमें विक्ट्री मिल सके, बल्कि कोई राजा नहीं था। और इसको गोपा या फिर गोपति भी बोला जाता था, जो कि लॉर्ड ऑफ कैटल, क्योंकि कैटल काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, इसे सोर्स ऑफ वेल्थ भी माना जाता था। तो एक तरीके से कैटल्स का प्रोटेक्टर था, इसलिए इसको गोपा भी कहा जाता था। और इसका मेन काम यही था, और इसको चुना जाता था। अभी चुना जा रहा है मतलब राजा तो हो ही नहीं सकता, ट्राइबल मेंबर से चुना जाता था, कोई हेरिडिटरी सिस्टम नहीं थी जैसे राजा का बेटा राजा बनेगा, ठीक है। और इसकी जो पावर थी ना ये भी लिमिटेड थी, ताकि ये आ, मतलब सिर्फ ये वॉर में लीड करता था, और सभा और समिति जो है वो प्रेजेंट रहती थी, इसके इसकी पावर्स को लिमिट करने के लिए यही इसको चुनती थी, यही इसको निकाल भी सकती थी। और ये प्रीस्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट था, और इसी की वजह से प्रीस्ट का काफ़ी इंपॉर्टेंस आगे चल के बढ़ जाता है। और इसको इक्वल ही पार्ट मिलता था बूटी में से, मतलब जब वॉर वगैरह होता था तो जो लूटपाट होती थी ना उसमें से जो पार्ट था वो इक्वल ही मिलता था, ऐसा नहीं कि ज़्यादा मिलेगा राजा है तो, क्योंकि राजा थे ही ना, राजा था ही ना, सॉरी राजा थे ही, क्या बोल रहा हूँ मैं, राजा था ही नहीं, ये था सिर्फ फर्स्ट अमोंग द इक्वल वाला concept, first among the equal, सारे एक एक जैसे थे, इगैलिटेरियन सोसाइटी थी, उसमें बस ये लीड करने का काम करता था वॉर में, ठीक है। बाकी टाइम में सिर्फ जो है वो मतलब जनरल लोगों की तरह ही रहता था।
तो एडमिनिस्ट्रेशन किस तरीके था ये देख लेते थोड़ा बहुत। ऋग्वैदिक जो पीपल थे ना, इनका कोई इलेबोरेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम या फिर अपरेटस देखने को आपको नहीं मिलेगा, हाँ, क्योंकि एडिक्वेट सरप्लस प्रोडक्शन नहीं हुआ था, फिर एडमिनिस्ट्रेशन कैसे डेवलप होगा। जब आपने हमने देखा था, हमने क्या देखा था, हमने देखा था हड़प्पन सिविलाइजेशन। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन में काफ़ी सरप्लस प्रोडक्शन था, इसलिए एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जो काफ़ी वेल डेवलप था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं देखने को मिलेगा। तो सर, जो सर, जो भी सरप्लस होता था ना वो बाली के फॉर्म में जो है दिया जाता था। बाली जो था एक कोई टैक्स टैक्स वगैरह नहीं था, क्योंकि टैक्सेशन सिस्टम डेवलप नहीं हुई थी, रेगुलर टैक्सेशन सिस्टम डेवलप नहीं हुई थी, ठीक है। बाली क्या था, तो बाली एक तरीके से ऑफरिंग थी जो भगवान के नाम पे ली जाती थी, आ, लेकिन टैक्स आप इसे नहीं बोल सकते क्योंकि रेगुलर दिया रेगुलर दिया नहीं जाता था। आज थोड़ा मैं जल्दी में मुझे बाहर जाना है, इसलिए थोड़े वर्ड जो गड़बड़ हो रहे हैं, ठीक है, शांति से डिस्कस करते हैं। तो ऋग्वेद जो है ना, यहाँ पे असेंबली जो है जैसे कि सभा और समिति जो है मेंशन की गई, लेकिन इनका फंक्शन क्या है, दोनों में क्या डिफरेंस था, दोनों के काम में क्या डिफरेंस था, ये आपको क्लियर नहीं है, क्योंकि वहाँ पे क्लियर ही नहीं है ऋग्वेद में, तो हम कैसे बोल सकते हैं। लेकिन जो माना जाता है कि जो सभा थी ना, वो जो इलाइट लोग थे, जो एल्डर लोग थे, इनकी जो थी एक तरीके से गैदरिंग थी, और जो समिति थी ना वो सारे लोगों की, पूरे जो ट्राइबल्स जो थे ना, पूरे ट्राइबल्स, पूरी होल ट्राइब, ये जो थे ना कॉमन लोग, इनकी जो जो गैदरिंग होती है उसे समिति कहा जाता था, और इसको प्रिसाइड किया जाता था ट्राइबल चीफ के द्वारा। तो इनका फंक्शन क्या था, इनका फंक्शन था रिसोर्सेज डिस्ट्रीब्यूट करना, पॉलिसी मैटर्स को डिस्कस करना, टैक्स कलेक्शन वगैरह, टैक्स कलेक्शन मतलब ये बाली वगैरह, फिर चीफ का इलेक्शन करना जो कि वॉर में लीड कर सके, जो प्रोटेक्ट कर सके इन्हें, और इसीलिए जो है ना आगे चल के वही जो सिस्टम आगे डेवलप हो जाती है राज्यशाही में। तो शुरुआत हो चुकी थी, लेकिन एक तरीके से full fledge monarchy system develop नहीं हुई थी, क्योंकि यही फिर जो राजा वगैरह होगा आगे चल के जो है इलेक्शन बंद हो जाता है, जो सभा समिति थी इनका इंपॉर्टेंस का भी डिक्लाइन हो जाता है। क्यों होता है? क्योंकि देखो जब जो युद्ध वगैरह ना काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए थे, जो कन्फ्लिक्ट थे वो काफ़ी बढ़ गए थे, तो इसलिए लोग क्या कहते हैं, फिर लोग सोचेंगे चलो थोड़ा सिक्योर रहेंगे तभी रहेंगे जब एक परमानेंट कोई हमारा लीडर होगा, तो फिर वो वहाँ से भी राज्यशाही डेवलप होती है और उनका इंपॉर्टेंस काफ़ी बढ़ जाता है, और सभा समिति का इंपॉर्टेंस धीरे धीरे कम होने लगता है, और इस तरीके से फिर मोनार्की सिस्टम डेवलप होती है। हम देखेंगे आगे जब मोनार्की सिस्टम किस तरीके से इवॉल्व हुई है हम देखेंगे, तो वहाँ पे हम डिटेल में देखने की कोशिश करेंगे। विदाहा भी एक सिस्टम थी, ट्राइबल असेंबली थी बेसिकली, जो लोकल लोगों की थी, और ये, ये क्या करती थी, ये सोशल रिलीजियस रिचुअल्स परफॉर्म करने के लिए इकट्ठा होती थी, सेरेमनीज वगैरह। रेगुलर सिस्टम जो थी टैक्सेशन की नहीं थी, मैं बता चुका, बाली क्या है ये भी बता चुका हूँ, ठीक है। सेनानी नाम से आपको वर्ड जो है देखने को मिलेंगे, लेकिन इसका फंक्शन क्या था ये पता नहीं है, स्टैंडिंग आर्मी थी या नहीं ये भी नहीं पता। थेफ्ट एंड रॉबरी होती थी तो इसका मतलब पुलिस वगैरह होंगे ही, लेकिन मेंशन नहीं है क्या नाम था वगैरह इनका, पुलिस के लिए क्या बोला जाता था। छः से सात स्टेट ऑफिशियल्स जो है मेंशन है, लेकिन इनका काम या फिर नाम जो है अच्छे से मेंशन नहीं है, तो वेग है वो डिस्कस करने का कोई मतलब बनता नहीं है। कंक्लूजन में क्या बोल सकते हो कि आप ये बोल सकते हो कि स्टेट के कुछ फीचर जो है स्टार्ट हो चुके थे, ऐसा नहीं कि स्टेट डेवलप हुआ था, लेकिन स्टेट के फीचर स्टार्ट हो चुके थे, जैसे कि लीडर होना, ठीक है, वॉर, फिर वॉर टेरिटरी वगैरह जो है वो उसके लिए तो लड़ाई नहीं होती, लेकिन टेरिटरी उन्होंने ऑक्यूपाई करना स्टार्ट कर दिया। जैसे जन वर्ड है ना, जन, जन वर्ड मतलब कि लोग, और जन वर्ड से लोग आएँगे तो फिर लोगों का लीडर जो है उसको राजा ही बोले, बोला जाएगा आगे चल के। तो एक तरीके से रूडिमेंट्स जो है या फिर रूडिमेंट्री सिस्टम में या स्टेट जो है वो स्टार्ट हो चुका था, ऐसा हम बोल सकते हैं। लेकिन फुल फ्लेज जो पॉलिटिकल सिस्टम वो डेवलप नहीं हुई थी, क्यों? क्योंकि ट्राइबल चिफ्टन शिफ्ट थी, कोई टेरिटोरियल बेसिस नहीं था, ठीक है। जैसे मोनार्की जो थी ना, हम देखेंगे मोनार्की आगे जब उपनिषद सॉरी महाजनपद वगैरह स्टार्ट होगा, मगधन एम्पायर, तो उस तरह की कोई फीचर्स थे नहीं, रेगुलर स्टैंडिंग आर्मी नहीं थी, इलेबोरेट एडमिनिस्ट्रेशन नहीं था, ऑफिशियल नहीं थे, तो फिर कैसे बोल सकते कि पॉलिटिकल सिस्टम डेवलप हुई थी? पॉलिटिकल सिस्टम डेवलप नहीं हुई थी, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर जो है ना, यहाँ ठीक है, एक मिनट कुछ बचा है, यहाँ पे देखो आप देख सकते हो कि पॉलिटिकल जो सिस्टम थी उस तरीके से रिप्रेजेंट होती है। जो बेसिक यूनिट था ना वो था कुल, बेसिक यूनिट जो था वो था कुल, मतलब फैमिली। यहाँ से भी स्टार्ट होगा ग्राम मतलब विलेज, और इसका हेड जो होगा ग्रामीणी, यहाँ पे कुलपति, घर के सारे डिसीजन से ही लेगा। जन मतलब कि राष्ट्र, लेकिन राज्य वर्ड, राज्य जो वर्ड है ना ये कभी मेंशन हुआ ही नहीं Rigvedic period में, लेकिन ये हाईएस्ट पॉलिटिकल यूनिट था उस वक्त में, ठीक है। तो यहाँ से आप समझ सकते हो कितना इंपॉर्टेंट था, और इस तरीके से जो थी वो पॉलिटिकल सिस्टम थी इनकी। नेक्स्ट लेक्चर हमारा जो होगा वो होगा इकोनॉमिक लाइफ के बारे में, इकोनॉमिक सोसाइटी, रिलीजियस, तीनों लास्ट लेक्चर में, मतलब तीनों जो होगा नेक्स्ट लेक्चर में हमारा कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो पीरियड है ना, मतलब ये जो जो टॉपिक है हमारा आर्यंस एंड vedic period, यहाँ पे हमने अब तक क्या डिस्कस किया, हमने देखा एक्सपांशन के बारे में, आर्यंस का किस तरीके से एक्सपांशन हुआ था, इनिशियल फेज में हमने देखा था किस तरीके से आए, फिर उनका जो झगड़ा वगैरह होता था, आर्य मतलब आपस में जो लड़ाई वगैरह चलती रहती थी उनकी काउज के लिए, तो ये हमने डिस्कस किया था। फिर सेट उनका expansion first phase settle phase सब हम डिस्कस कर चुके हैं। रिलीजियस लाइफ के बारे में हमने मतलब रिलीजियस लिटरेचर में डिस्कस किया, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, फिर फिलोसॉफिकल लिटरेचर में डिस्कस किया, इसमें उपनिषद को हमने डिस्कस किया था, ब्राह्मणास क्या थे, अरण्यकास क्या थे, ये हमने डिस्कस किया था डिटेल में। आज हमने स्टार्ट किया पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के बारे में, पॉलिटिकल लाइफ के बारे में। मोनार्कियल सिस्टम जो है वो हम लास्ट में डिटेल में डिस्कस करेंगे, वर्ना सिस्टम और मोनार्क किस तरह से इवॉल्व हुई थी। वुमन रिलेटेड इश्यूज के ऊपर हम स्पेशल फोकस करने वाले हैं जब हम सोसाइटी डिस्कस करेंगे, ठीक है। और पॉलिटिकल लाइफ में भी वुमन वगैरह का क्या रोल रहा था, ये अरे हाँ ये तो रह ही गया हमारा, है ना, पॉलिटिकल लाइफ में वुमन का क्या रोल था, तो ये ठीक है, हम वुमन रिलेटेड इशूज को सेपरेटली डिस्कस कर लेंगे एक बार, ठीक है। यहाँ से आप थोड़ा ध्यान देना, जो ये है ना ये आपको याद रखनी है, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये कौन सा उपनिषद जो किससे रिलेटेड है। वैसे प्रीलिम्स के ऊपर जब हम सीरीज डिस्कस करेंगे तब हम लेकिन इस, इस साल के लिए तो नहीं हो सकता, वो नेक्स्ट ईयर के लिए 2023 के लिए आ, पूरा फिर हम प्रीलिम्स में सब कवर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे आपको समझना है कि उनका जो इनिशियल जो फेज था एक्सपांशन वो कहाँ पे था, लैटर फेज यहाँ पे था, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर हमारा क्या इसके ऊपर होगा, इकोनॉमी और सोसाइटी और रिलीजियस लाइफ के बारे में। तो ठीक है, थैंक यू फॉर डिस्कशन, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।